क्या सच में munna bhaiya की डेथ हो गई है? यही सस्पेंस है दोस्तों। मैं बताता हूं, munna bhaiya अभी जिंदा है।
A good movie to watch.
Hey friends, welcome back to a good movie to watch, जहां आपको मिलते हैं मूवीज, वेब सीरीज रिव्यूज और भी बहुत कुछ। और आज का जो हमारा वीडियो रहेगा वो रहेगा कि मिर्जापुर सीजन 3 का क्या स्टोरी हो सकता है। दोस्तों मिर्जापुर सीजन 3 के जो वीडियो हैं, स्टोरी प्रिडिक्शन वीडियो है, उसको हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। पहला पार्ट तो ये कि हम ये अज्यूम करके चलेंगे कि मुन्ना जिंदा है। जी हां दोस्तों, मुन्ना जिंदा है, कैसे है वो मैं इस वीडियो में आज एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। ये हमारी अजम्पशन है, ठीक है। अगर मुन्ना जिंदा हुआ तो कि, किस तरीके की मिर्जापुर सीजन थ्री की कहानी होगी। और दूसरा पार्ट हम ये लेकर चलेंगे कि मुन्ना जो है वो सच में मर चुके हैं और अब उनके वापस आने के कोई चांस नहीं है, तो उसके हिसाब से स्टोरी क्या रहेगी मिर्जापुर सीजन 3 की, उसका पार्ट 2 आपको आने वाली वीडियो में देखने को मिलेगा। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को अपने जो मोबाइल के कीड़े बन गए हैं उनको एक सलाह देना चाहूंगा अपने वीडियो के माध्यम से कि रोज एक घंटा जाकर घर से बाहर जरूर खेलें, दौड़ें या कुछ करें। मतलब शरीर का एक्टिविटी भी बहुत जरूरी है। आजकल हम ज्यादातर मोबाइल में ही अपना टाइम लगाने लगे हैं, तो प्लीज उसको अवॉइड कीजिए। और चलिए अब हम अपने आज के वीडियो के बारे में बात करते हैं। ये सलाह मैं आपको हर वीडियो में देता रहूंगा क्योंकि मोबाइल चला, हम चाहते हैं कि सब लोग मोबाइल ज्यादा चलाएं, हमारा वॉच टाइम बढ़ेगा, बट नहीं, अब हम ये चाहते हैं कि लोग हेल्दी भी रहें, समझ रहे हैं। तो प्लीज घूमिए फिरिए, खेलिए कूदिए, ये सब जरूरी है। एक घंटा प्लीज जरूर निकालिए अपनी लाइफ से, सभी लोग, बड़े छोटे जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं सब लोग। मिर्जापुर सीजन 3 का क्या स्टोरी हो सकता है उसके बारे में आज हम बात करते हैं। तो सबसे पहले मेरी तरफ से स्पॉइलर वार्निंग कि भैया अगर आपने मिर्जापुर सीजन 2 अभी तक नहीं देखा है, सीजन 1 नहीं देखा है, तो उसको जरूर देख लें, अदरवाइज आपको काफी सारे भारी स्पॉयलर्स यहां पर मिलने वाले हैं। सीजन 3 की स्टोरी क्या हो सकती है? सीजन 1 और सीजन 2 में दोनों में एक कॉमन बात हमने ये देखी कि जो एंड सीन है वो लगभग एक तरीके से रहा। गोलियां चलती हैं और जो मेन कुछ मेन कैरेक्टर मार दिए जाते हैं और कुछ कैरेक्टर को वहां से एस्केप भागना पड़ता है, एस्केप करना पड़ता है, समझ रहे हैं। जैसे सीजन 1 में गुड्डू, गोलू और डिम्पी निकले थे चोरी छिपे जल्दी से वहां से उस मैसेकेयर से, ताकि वो मुन्ना से बच सकें। इसी तरीके से सीजन 2 के एंड में kaleen bhaiya को शरद निकाल ले जाता है और munna bhaiya की डेथ हो जाती है। क्या सच में munna bhaiya की डेथ हो गई है? यही सस्पेंस है दोस्तों। मैं बताता हूं, munna bhaiya अभी जिंदा है। जी हां, सबसे ज्यादा इस टाइम जो पॉपुलर कैरेक्टर, अगर हम सर्वे को भी देखें और मैं अपने कमेंट्स बॉक्स में भी देखता रहता हूं, सबसे ज्यादा जो लोगों की पसंद है वो है munna bhaiya. और munna bhaiya को इन्होंने मार दिया सीजन 2 में, आप देखेंगे ही लास्ट सीन में। मुझे उसमें थोड़ा डाउट है।
सर आप कैसी बातें कर रहे हो? अब आप बोलोगे कि आप कैसी बातें कर रहे हो यार, सबने देखा है कि गोली मार दी है गुड्डू और गोलू ने मुन्ना को बिल्कुल छाती में, है ना, जहां पे दिल होता है उधर लेफ्ट हैंड साइड पे। लेकिन क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि सीजन 2 में munna bhaiya बार बार ये बात बोलते हैं, हम अमर हैं वे, हम हिंदी फिल्मों के हीरो हैं, हमें कोई मार नहीं सकता, हम अमर है बे, हम अमर है बे, बार बार यही बोल रहे हैं। तो अमर और लास्ट में उन्हें मरवा दिया। तो ये बात मुझे बड़ा कहीं चुभी कि भैया आप पूरे सीन में बोल रहे हो कि हम अमर हैं, मतलब तुम बेफालतू में। डायरेक्टर ने जो ये बातें जानबूझकर बुलवाई हैं ताकि सीजन 3 में जब फिर से munna bhaiya हमारे सामने आए तो वो यही डायलॉग बोले, हम अमर हैं बे। ऐसा कैसे हो सकता है दोस्तों? एक डिफेक्ट होता है इंसान में जिसको हम बोलते हैं डेक्स्ट्रोकार्डिया। डेक्स्ट्रोकार्डिया नाम की अगर किसी इंसान को बीमारी है तो उसमें पता क्या होता है कि उसका जो दिल है वो लेफ्ट हैंड साइड में ना होकर राइट हैंड साइड में होता है, समझ रहे हैं आप? तो ये लाखों में किसी एक आदमी को ये बीमारी होती है और मुझे लगता है कि ऐसा मुझे लगता है दोस्तों, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ऐसा पक्का हो जाएगा, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मुन्ना को वही बीमारी डिफेक्ट है कि उसका जो दिल है वो राइट साइड में है। और आप, अगर आप लास्ट सीन को ध्यान से देखोगे ना तो वहां पर उसने गोलू के जो बंदूक को, गन पॉइंट को उसने लेफ्ट हैंड साइड पे ठीक किया कि यहां पे गोली चलाओ तुम, ठीक है। तो इस तरीके से अगर हम देखा जाए और ये ट्विस्ट अगर आ जाए सीजन 3 में, गजब का ट्विस्ट आ जाएगा अगर munna bhaiya को इस तरीके से जिंदा कर दिया जाए। ये एक ट्रिक हो सकती है। कैसे निकलेंगे munna bhaiya वहां से? मुझे लगता है यहां पर रॉबिन का किरदार बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। सीजन 3 की हम स्टोरी की बात कर रहे हैं दोस्तों, तो रॉबिन मुन्ना को वहां से निकाल ले जाएगा किसी भी तरीके से, मतलब वो वहां से घूमता हुआ निकले या फिर कुछ ऐसा कहानी में ट्विस्ट आए। वो कहानी में ट्विस्ट ऐसा हो सकता है, रॉबिन की मां कौन है, RobinKiMummyKonHai, ये भी बड़ा, ये उससे भी बड़ा सवाल हो गया कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा था। उससे भी बड़ा सवाल आज के टाइम पे जो सोशल मीडिया में है वो ये है कि RobinKiMummyKonHai. और मुझे लगता है कि रॉबिन की मम्मी जो है वो kaleen bhaiya की वाइफ निकलेगी, यानी कि मुन्ना और रॉबिन भाई भाई हैं। वो अलग क्यों हो गए? एक लड़का मुन्ना जो है वो kaleen bhaiya के पास रह गया, रॉबिन को उसकी मां ले गई होगी। ऐसा इसलिए कि वो kaleen bhaiya से लड़ाई हुई और दोनों ने अपने रास्ते अलग-अलग कर लिए। सीजन 3 में रॉबिन की मम्मी की जो कहानी है उसको बहुत खोल कर दिखाया जाएगा। और मुझे यहां पर, अ, how to train your dragon, uh, season, uh, part 2 की याद आ गई। अगर आपने वो एक anim-, best animated movie है जो अब तक मैंने आज तक देखी है, तो how to train your dragon में भी अगर आप देखो तो देखोगे तो पार्ट 2 में वो जो हीरो रहता है उसकी, अ, माँ की स्टोरी को ले आते हैं कि वो भी जिंदा होती है वो, और पूरी जिंदगी वो समझते रहता है हीरो कि उसकी जो मम्मी है उनकी डेथ हो गई है। तो इसी तरीके से हमारे मुन्ना भी यही सोचते रहते हैं कि जो उनकी माँ है वो मर गई है, लेकिन हो सकता है सीजन 3 में रॉबिन और मुन्ना की माँ वो सेम निकले। तो यहां पे बड़ा एक जबरदस्त ट्विस्ट आ जाएगा। अगर रॉबिन और मुन्ना भाई भाई निकले तो जो डिम्पी है वो गुड्डू और गोलू की कमजोर कड़ी बन जाएगी और सीजन 3 में kaleen bhaiya, munna bhaiya और रॉबिन का पलड़ा जो है वो ऊपर रहेगा और गुड्डू और गोलू का पलड़ा जो है वो डाउनवर्ड चला जाएगा। यहां पर अब लाला लाला की एक पार्टी है, लाला और शबनम, उनका भी जिक्र करना जरूरी है। माधुरी यादव लखनऊ में सीएम बनकर बैठी हैं, उनका भी जिक्र अभी आएगा। वहीं पर दद्या दद्या त्यागी के अल, घर में अलग रामायण चलेगी, उसका भी आपको यहां पर जिक्र करना जरूर पड़ेगा मुझे। और कई सारे कैरेक्टर यहां पर 11-12 कैरेक्टर जो है वो बिल्कुल अलग हो गए, जैसे बीना भाभी और मकबूल का अलग सीन चलने वाला है। तो अगर उन सब की बात बात की जाए तो जैसे सीजन 2 में एक पैटर्न फॉलो हुआ था कि जोड़ियां बनी थी। जोड़ियां कैसे बनी थी? शरद और मुन्ना, ठीक है, और वहीं पर kaleen bhaiya और जो सीएम है वो एक साथ आ गए, लाला और गुड्डू एक साथ आ गए। तो जो जोड़ियां बनाने का जो गेम स्टार्ट हुआ है वो सीजन 3 में भी वो कौन किसके साथ टाई अप करेगा वो उसके बारे में बात करते हैं। तो गुड्डू और गोलू की जो कमजोर कड़ी निकल कर आएगी वो डिम्पी। डिम्पी उधर प्यार के जाल में फंस जाएगी रॉबिन के, और रॉबिन उसके साथ धोखा कर सकता है क्योंकि वो मुन्ना का भाई हो सकता है। और यहां पर गुड्डू और गोलू की जो स्ट्रॉन्ग कड़ी रहेगी वो होंगे छोटे त्यागी। जी हां, अभी जो दद्या त्यागी, दद्या त्यागी के दो लड़के थे, शत्रुघ्न और भरत, और वह हमने देखा था कि गोली में एक लड़का मर गया था। Post credit scene Mirzapur season 2 के पोस्ट क्रेडिट सीन में हम ध्यान से देख सकते हैं कि जो शत्रुघ्न था वो जिंदा है और भरत यानी कि बड़े जो हैं वो मर चुके हैं। क्यों? क्या? क्योंकि वो अपनी अंगूठी से खेल रहे थे और जो भरत था वो लेफ्टी था और शत्रुघ्न उस अंगूठी से ढंग से नहीं खेल पा रहा था। तो ये प्रूव करता है कि शत्रुघ्न जिंदा है, लेकिन दद्दा त्यागी को ऐसा लगा कि बड़े जिंदा है और छोटे मर गया, लेकिन असल में छोटे जिंदा है जो, तो उनकी कहानी अलग होने वाली है। वहां पर जो छोटे की भाभी है उसका क्या रिएक्शन रहेगा, उनकी फैमिली में अगर ये बात सामने आ रही, ऑब्वियसली बीवी के सामने पति कैसे मतलब डुप्लीकेट आ जाए तो बीवी को एकदम पता लग जाएगा। तो छोटे की असलियत कैसे खुलेगी और वो फिर गोलू के लिए किस तरीके से मददगार साबित होगा, क्या वो दद्दा त्यागी को भी निपटा देगा और फिर सारा सिवान और बिहार का जो भी कंट्रोल है अपने हाथ में लेकर गुड्डू और गोलू को मदद पहुंचा सकता है।
वहीं पर जो शरद है, शरद का भी बड़ा स्ट्रांग रोल होने वाला है। kaleen bhaiya हमेशा के लिए शरद के कर्जदार हो जाएंगे कि उसने उनकी जिंदगी बचाई। वहां पर शरद अपना माइंड गेम खेलेगा। उसका जो अभी सबसे पहला दुश्मन है वो गुड्डू है, उसको वो मारना चाहता है क्योंकि उसके डैडी की उसने हत्या की है। दूसरा, उसे मिर्जापुर भी चाहिए और मिर्जापुर पर अब राज कर रहे हैं गुड्डू और गोलू। सीजन थ्री के स्टार्टिंग के वन और थ्री, मतलब वन टू थ्री एपिसोड में हमें गुड्डू और गोलू का भौकाल देखने को मिलेगा, इनकी स्टोरीज आगे बढ़ती हुई दिखाई देंगी। अगर ये कहानी सीजन फोर तक जाएगी, मिर्जापुर सीजन फोर की बातें हम सोच रहे हैं, तो मतलब अगर आप देखें जैसे दंगल में होता है ना, दो पहलवान एक दूसरे को उठा पटक उठा पटक करते हैं, तो वही अभी सीजन वन और टू में तो हमें यही देखने को मिला है। सीजन वन ने मुन्ना ने गुड्डू और गोलू की पार्टी को पटक दिया और उनके दो तीन बंदे उड़ा दिए, बबलू और स्वीटी की डेथ हो गई। वहीं सीजन टू में गुड्डू और गोलू ने मुन्ना को उड़ा दिया ऐसा लगता है, और मिर्जापुर छीन लिया और सब कुछ तितर बितर कर दिया ऐसा लगता है। जैसे कि हमें सीजन वन में लगा था कि गुड्डू और गोलू फिनिश है ना, अब उनके पास बेचारों के क्या है करने के लिए। तो इस तरीके से हमें देखने को मिलेगा जब kaleen bhaiya बेहोशी की हालत से जागेंगे, शरद उनको ठीक करवाएगा, गोलियां निकलवाएगा। जिस तरीके से सीजन टू में स्टार्टिंग में हमने देखा कि मुन्ना और गुड्डू दोनों के दोनों बेड पर पड़े हैं, बेड रेस्ट ले रहे हैं, इसी तरीके से इस बार भी सीजन थ्री में भी हमें यही देखने को मिल सकता है। दोस्तों माधुरी यादव और लाला और, और भी जो कैरेक्टर हैं, जेपी यादव, ठीक है, तो ये जो कैरेक्टर हैं इनका अपना छोटा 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 रोल चलता रहेगा, बट जो बेसिक जो मेन फील्ड में है वो है शरद, गुड्डू, गोलू, मुन्ना, रॉबिन, डिम्पी और छोटे त्यागी। तो ये सब मिलके बवाल भोकाल मचाने वाले हैं सीजन थ्री में, और सीजन थ्री आएगा ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, जहां तक उम्मीद है दो हज़ार इक्कीस के एंड तक सीजन थ्री आ जाना चाहिए मिर्जापुर का। दोस्तों ये सब हमारी स्टोरी प्रेडिक्शन है, आपको ये स्टोरी कैसी लगी, आपके हिसाब से क्या स्टोरी हो सकती है, क्या कुछ नया ट्विस्ट आ सकता है कहानी में, उसके बारे में हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। मैंने मिर्जापुर सीजन वन, टू और उनकी स्टोरी प्रेडिक्शन, ट्रेलर, रिकैप सब वीडियो बनाए हुए हैं, उनको भी आप जरूर देखिएगा। अगर आपको उसमें कुछ अच्छा लगता है तो हमें जरूर बताइए, कुछ कमी लगती है वो भी हमें बताइए। इसके अलावा हम और भी मूवीज के रिव्यू करते रहते हैं। वैसे तो कोरोना में बहुत सारे मूवीज जो रिलीज होने थे वो सब नहीं हुए हैं, लेकिन ओटीटी प्लेटफॉर्म ने काफी कुछ बचाए रखा और कुछ कुछ रिलीज करते रहे, तो हम उसको भी रिलीज कर रहे हैं। आप हमसे क्या चाहते हैं, किस तरह कोई कमी हो तो वो, वो भी बताइएगा, कुछ अच्छा लगे वो भी हमें कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। तो, अ, कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय जरूर दीजिए। जो लोग इस चैनल पर नए हैं, चैनल को Subscribe और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए। मैं मिलूंगा आपको नए और अच्छे किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।